खादर क्षेत्र के गाँव रामड़ा में तीन माह के आवंटित पट्टे की आड़ में अवैध रूप से पार्कलेन मशीन से यमुना नदी को छलनी किया जा रहा था। किसानों और ग्रामीणों की शिकायत पर प्रधान ने छापेमारी की तो ठेकेदार की पोल खुल गई, जिसके बाद खदान को बंद करने के आदेश दिए। इस कार्रवाई के बाद खदान करने वालों में हड़कंप मच गया है। गाँव रामड़ा के खादर क्षेत्र में किसान की कृषि भूमि की सफ़ाई के नाम पर सरकारी स्तर पर तीन माह के लिए पट्टा आवंटित किया गया है। वैसे तो फावड़ों से रेत उठाने की अनुमति होती है, लेकिन यहाँ खनन ठेकेदार ने एनजीटी की गाइडलाइंस की जमकर धज्जियाँ उड़ाते हुए पार्कलेन मशीन को यमुना नदी में उतार दिया। खनन का कार्य शुरू होने के बाद विरोध के स्वर उठने लगे और किसानों के साथ ही ग्रामीण की ओर से एक के बाद एक शिकायती पत्र प्रशासन को दिए गए। कुछ किसानों ने फ़सलों को नुकसान की बात कही तो कुछ किसानों ने रास्ते को लेकर समस्या बताई। इसके बाद शिकायतों का संज्ञान लेते हुए मंगलवार शाम एसडीएम शिवप्रकाश यादव ने राजस्व टीम और पुलिस बल के साथ मौके पर छापेमारी की, जिसके चलते ठेकेदार और उसके वर्करों में हड़कंप मच गया। मौके पर प्रतिबंधित पार्कलेन मशीन से खनन होता पाया गया। प्रशासन की ओर से आवंटित पट्टा क्षेत्र की भूमि की पैमाइश भी कराई गई। पट्टे पर भारी अनियमितताएँ जाने पर प्रशासन ने खदान को बंद करने के आदेश जारी कर दिए।
सर आज रामडा गाँव में पहुँचे हैं खनन पॉइंट पर। आप यहाँ पर पट्टा आवंटित है कितने दिन के लिए है और क्या निरीक्षण किया आपने?
रामड़ा गाँव में तीन महीने का खनन का पट्टा आवंटित हुआ था और पिछले दो तीन दिनों से शिकायतें प्राप्त हो रही थी ग्रामीणों की। कुछ फसल के नुकसान को लेकर के, रास्तों को लेकर के शिकायत हो रही थी। आज हमने यहाँ पे राजस्व टीम के उपस्थिति में अपने सामने ही हमने पैमाइश कराई है और जो चीज़ें निकल के आई हैं और यहाँ पे कुछ ग्रामीण भी थे, उन लोगों से बातचीत की गई है और अभी तत्काल प्रभाव से अभी इसको रोक दिया गया है। जो लोग भी यहाँ पे हैं कि अभी कोई खनन नहीं होगा अगले चार दिन, पाँच दिन। जब तक किसानों की ये जो समस्याएँ हैं ये नहीं सुलझ जाती हैं, तब तक अगले चार दिन, पाँच दिन यहाँ पे कोई भी खनन की एक्टिविटी कोई किसी भी प्रकार की नहीं होगी। उसके आगे अगर चीज़ें अगर सही होती हैं तो फिर ये चालू होगा, नहीं तो फिर इसको पूरी तरह से फिर इसको ये बंद कर दिया।
सर किसान जो ग्रामीण शिकायत कर रहे हैं किस तरह की शिकायत कर रहे हैं?
शिकायतें कर रहे हैं कि जैसे जो रास्ते हैं जैसे गाड़ियाँ आ जा रही हैं, इनको समस्या हो रही है, इनके फसल है यहाँ पे, इसी तरह की शिकायतें हैं किसानों की।